भाइयों बहनों, जिस देश के पास 70 करोड़ नौजवान हो, 140 करोड़ युवा भुजाएं हो, 70 करोड़ सपने हो, कुछ भी कर मिटने की ताकत हो, वो मेरा देश का नौजवान, उसे सामने अंधकार नजर आ रहा है, उसे अपने सपने चूर चूर होते नजर आ रहे हैं, उसे लग रहा है उसकी दुनिया डूब रही है। मैं आज बेंगलोर आया हूं, Karnataka के नौजवानों को इतना कहने आया हूं, मैं आपके सपने मेरे बनाना चाहता हूं। भाइयों बहनों, आपका एम्बिशन ये मेरा मिशन है। अटल जी के जमाने में जो सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट ग्रोथ 40% था, आज वो 9% आकर के रुका हुआ है। ये नौजवानों के भविष्य का क्या होगा? कौन जिम्मेवार इसके लिए? इस क्षेत्र में भी दुनिया का लोहा मनवाने वाले मेरे नौजवान आज असहाय बन के बैठे हैं। ये आपकी नीतियों के कारण है। भाइयों बहनों, हिंदुस्तान आज उसका रुपया तो कमजोर हो गया है, रुपये की हालत बड़ी खराब है और उसका कारण है करंट अकाउंट डेफिसिट, एक्सपोर्ट से ज्यादा इंपोर्ट हो रहा है और जो इंपोर्ट हो रहा है उसमें सबसे ज्यादा जिन चीजों का इंपोर्ट होता है उसमें तीसरे नंबर पर है इलेक्ट्रॉनिक गुड्स। क्या मेरा नौजवान दुनिया को मोबाइल फोन बना करके बेच नहीं सकता है क्या? क्या दुनिया के बाजार में ब्रांड इंडिया का इलेक्ट्रॉनिक गुड नहीं बेच सकता है क्या? और आप देश के नौजवानों में जो सामर्थ्य है, जिसके लेकर के नए रोजगार के अवसर पैदा हो सकते हैं, वो सारी चीजें आज इंपोर्ट करने में लग गए हो। अगर यही आपका खेल रहेगा तो भाइयों बहनों, 2020 आने तक अगर यही लोग इसी तरह चल, चलाते रहे तो 2020 आने तक हिंदुस्तान आज पेट्रोलियम का जो इंपोर्ट करता है, क्रूड ऑयल का इंपोर्ट करता है, उससे भी ये इंपोर्ट बढ़ जाएगा और देश का रुपया, देश का रुपया जीने की ताकत भी नहीं रखेगा, सांस भी नहीं ले पाएगा। ये आपने आर्थिक स्थिति पैदा की है। अगर इस देश को प्रगति करनी है तो देश में रोजगार के अवसर बढ़ाने पड़ेंगे। देश की 70% युवा जनता को रोजगार मिले, ये सरकार की प्राथमिकता होनी चाहिए। और अगर रोजगार देना है तो स्किल डेवलपमेंट पर फोकस करना पड़ेगा। उसके पांच भुजाएं हैं, उसे हुनर चाहिए। भाइयों बहनों, ये भारत सरकार ने 2009 में कहा था कि तीस हजार करोड़ रुपया, आंकड़ा याद रखिए, तीस हजार करोड़ रुपया स्किल डेवलपमेंट के लिए खर्च किया जाएगा। उन्होंने वादा किया था कि 10 लाख नौजवानों को 2012-13 में स्किल डेवलपमेंट का सर्टिफिकेट मिल जाए, इसके लिए काम किया जाएगा। भाइयों बहनों, ये 2014 चल रहा है, तीस हजार करोड़ का खर्च करने का वादा किया था, 10 लाख नौजवानों को एक साल में स्किल डेवलप करके सर्टिफिकेट देने का वादा किया था, और दिया कितना? सिर्फ अठारह हजार। कहां 10 लाख, कहां अठारह हजार, कहां तीस हजार करोड़, कहां गए रुपये? जरा जवाब दो, हिसाब दो। देश की जनता हिसाब मांग रही है। भाइयों बहनों, कोई भी देश, कोई भी अवसर होता है तो प्रगति के लिए अवसर पकड़ लेता है और नेतृत्व की यही कसौटी होती है, लीडरशिप का यही तो गुण होता है। आप देखिए, जब भारत में खेलकूद का एक समारंभ हुआ दिल्ली में, कॉमनवेल्थ गेम, इतना बड़ा अवसर था कि पूरे दुनिया में हम हमारी राष्ट्र की ताकत का परिचय करवा देते। उस कॉमनवेल्थ गेम के माध्यम से 21वीं सदी के हिंदुस्तान की ताकत का परिचय, हिंदुस्तान के ब्रांडिंग का एक बहुत बड़ा अवसर आया था। व्यवस्थाओं के द्वारा विश्व को प्रभावित कर दें, ऐसी व्यवस्थाएं, हॉस्पिटैलिटी अरेंजमेंट्स ये कर सकते थे। लेकिन भाइयों बहनों, कांग्रेस के डीएनए में हर हाथ लूट, हर होठ झूठ, इसके कारण इसके कारण कॉमनवेल्थ गेम का पूरी घटना भ्रष्टाचार का एक बहुत बड़ा काला पृष्ठ बन गई, काला धब्बा बन गई। दुनिया कैसे चलती है? साउथ कोरिया हमारे से बाद में आजाद हुआ। Karnataka और साउथ कोरिया बराबर बराबर है। Karnataka की पॉपुलेशन साउथ कोरिया की पॉपुलेशन बराबर बराबर है। आज से 12 साल पहले, 12 या 16 साल शायद, 12-16 साल पहले साउथ कोरिया ने ओलंपिक गेम्स को होस्ट किया और ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा किया, ऐसी हॉस्पिटैलिटी की, सारी दुनिया को थर्ड वर्ल्ड कंट्री का साउथ कोरिया, भारत की तरह गरीबी में जीने वाला साउथ कोरिया, सही नेतृत्व, सही नीतियां, राष्ट्रभक्ति का ज्वार, साउथ कोरिया की ओलंपिक का कार्यक्रम आज भी विश्व याद करता है। और उस एक कार्यक्रम के माध्यम से साउथ कोरिया दुनिया के अंदर एक समृद्ध देशों में उसकी गिनती होने लगी।
और आप कॉमनवेल्थ गेम के कारण दुनिया के सबसे करप्ट देश में गिनती करवा दी। कौन जिम्मेवार मेरे भाइयों बहनों? कौन जिम्मेवार? देश की इज्जत को आपने मिट्टी में मिला दिया है, देश को बर्बाद कर दिया है। कब तक देश आपके इन कारनामों को झेलता रहेगा? और इसलिए मेरे भाइयों बहनों, ऐसे लोगों के हाथों में ये भारत हम नहीं दे सकते। बहुत लूट लिया, बहुत तबाह कर दिया। आपका अहंकार सातवें आसमान पर है। आप तो ये मान करके ही चलते हैं, ये तो हमारी पर्सनल पीढ़ी है, जनता हमें वोट नहीं देगी तो जाएगी कहां? इसलिए जनता को जवाब देने की जरूरत नहीं है। अब देश जग चुका है, लोकतंत्र शासकों से अपनी कीमत मांग रहा है। और इसलिए भाइयों बहनों, 60 साल तक आपने शासकों को चुना है। भाइयों बहनों, मैं आज पूरे Karnataka के भाइयों बहनों से प्रार्थना करने आया हूं। शासक बहुत देख लिए, उनके कारनामे देख लिए, उनके इरादे भी देख लिए, उनके वादे भी सुन लिए। देश शासकों से तंग आ चुका है। भाइयों बहनों, अब देश को शासक नहीं, सेवक की जरूरत है, सेवक की। और भाइयों बहनों, मैं आज एक सेवक के नाते सवा सौ करोड़ देशवासियों की सेवा करने के लिए आशीर्वाद मांगने आया हूं। Karnataka की भूमि से आशीर्वाद मांगने आया हूं। भाइयों बहनों, मैं Karnataka के भाइयों बहनों से कहता हूं, देश बहुत लूट चुका है, आप एक बार मुझ पे भरोसा करिए, मैं आपको कभी निराश नहीं होने दूंगा। भाइयों बहनों, आपने शासकों को आपने शासकों को 60 साल दिए हैं, मुझे 60 महीने तो दो। आपने 60 साल बिगाड़े हैं, एक बार 60 महीने के लिए मुझे अजमा तो लो।
भाइयों बहनों, बर्बादी में डूबे हुए भारत को बाहर निकालने का मुझे लगता है मैं कर सकता हूं भाइयों। और ये मैं कहने के लिए नहीं कह रहा हूं, मैं अपना अनुभव बताना चाहता हूं। बताऊं? थक तो नहीं गए ना? मैं थकता नहीं हूं, ये मेरी समस्या है। भाइयों बहनों, 2001 में गुजरात में भयंकर भूकंप आया था। पूरा गुजरात मौत की चादर ओढ़ करके सोया था। विश्व भर में फैले हुए लोग जो गुजरात को जानते थे, उन्होंने मन बना लिया था, अब गुजरात बच नहीं सकता, अब गुजरात का खेल खत्म, गुजरात गया। इतना भयंकर भूकंप आया था, गांव के गांव तबाह हो गए थे, कुछ नहीं बचा था। ऐसे संकट के दिनों में जनवरी में भूकंप आया और अक्टूबर में मेरी पार्टी ने मुझे कहा कि मोदी जी जाओ गुजरात, इस हालत में से कुछ रास्ता निकालो। भाइयों बहनों, चारों तरफ अंधेरा छाया था, कोई आशा नजर नहीं आ रही थी। लोग करा रहे थे, मीडिया में इतना नेगेटिव चल रहा था, मुंह दिखाने लायक रहे नहीं थे। लेकिन भाइयों बहनों, अक्टूबर में गया, वर्ल्ड बैंक का रिपोर्ट कहता है कि दुनिया के समृद्ध से समृद्ध देश को भी ऐसी भीषण नेचुरल कैलेमिटी से बाहर निकलना है तो कम से कम सात साल लगते हैं। भाइयों बहनों, हम गुजरात के लोगों ने तीन साल के भीतर भीतर बाहर निकाल दिया। हम दौड़ने लग गए और आज आज मेरा वो कच्छ जिला हिंदुस्तान का सबसे तेज गति से प्रगति करने वाला जिला बन गया। भाइयों बहनों, आपने टेप रिकॉर्डर बहुत सुनी है, शहजादे की टेप रिकॉर्ड भी सुनी है, मैडम सोनिया जी की भी टेप रिकॉर्ड सुनी है। एक बार ये सेवक का ट्रैक रिकॉर्ड देख लीजिए।
एक बार ये सेवक का ट्रैक रिकॉर्ड देख लीजिए। अगर मैं कहता हूं उस भयंकर आपत्ति से आज हम गुजरात को यहां तक ले गए हैं, तो भाइयों बहनों निराश होने का कारण नहीं है। सवा सौ करोड़ देशवासियों की इच्छा शक्ति पर मेरा भरोसा है। मैं देश को इन संकटों से बाहर ला सकता हूं और इसलिए मुझे आशीर्वाद चाहिए। भाइयों बहनों, कांग्रेस पार्टी के हाल इतने खराब हैं, कांग्रेस पार्टी के हाल इतने खराब हैं कि वे हजारों करोड़ रुपयों के मालिक जिनका कोई आधार नहीं, उनको चुनाव में उम्मीदवार बनाते हैं। मैं जरा कांग्रेस के उस महाशय से पूछना चाहता हूं, देश की जनता को जवाब दो, आपकी इस आधार कार्ड की योजना देश के लाखों करोड़ों रुपए डूब गए, आपने ऐसा क्या पाप किया सुप्रीम कोर्ट को डंडा चलाना पड़ा? जवाब दो। भाइयों बहनों, मैं आज पहली बार एक बात पब्लिकली बताना चाहता हूं। ये आधार कार्ड को लेकर के केंद्र सरकार के सारे महाशय मुझे मिलने आए थे। मैंने उनको सैकड़ों सवाल पूछे थे, दो-दो घंटे तक मैंने चर्चा की थी और ये मुझे जवाब नहीं दे पाए थे। मैंने देश की सुरक्षा के संबंध में भारत के अंदर जो घुसपैठिए आ गए हैं उनके संबंध में क्या सोचा है पूछा। हिंदुस्तान के जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट है, कोस्टल डिस्ट्रिक्ट है, उसके विषय में क्या योजना है मैंने पूछा। इनके पास कोई जवाब नहीं था। एक पॉलिटिकल गिमिक के सिवाय कोई लंबी सोच नहीं थी। मैंने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में प्रधानमंत्री को सवाल पूछे थे और मैंने कहा था, अगर इन सवालों को आप एड्रेस नहीं करोगे तो आपकी योजना धरी की धरी रह जाएगी, लाखों करोड़ों रुपए तबाह हो जाएंगे। तब उन्होंने मुझे आश्वासन दिया था कि मोदी जी ने जो सवाल उठाए हैं इस पर हम सोचेंगे। नहीं सोचा। मेरी प्रधानमंत्री को लिखी हुई चिट्ठियां हैं, उन चिट्ठियों में मैंने साफ साफ संकट बताए हैं। अगर ये दिल्ली की सरकार, ये अपने आप को बुद्धिमान लोग मानने वाले लोग, ये अपने आप को IT के जन्मदाता मानने वाले लोग, इन्होंने मेरे जैसे एक सामान्य व्यक्ति की बात नहीं सुनी, एक बात भी मेरी नहीं सुनी, और उसी का परिणाम आया है कि आज उनको सुप्रीम कोर्ट का डंडा खाने की नौबत आई है। क्या देश की तिजोरी को ऐसे लूटते रहोगे? जनता की आंख में ऐसे धूल झोंकते रहोगे? और इसलिए भाइयों बहनों, ये जो झूठ फैलाया जा रहा है, इस झूठ से बचने की आवश्यकता है, चौकन्ने रहने की आवश्यकता है। भाइयों बहनों, हमारा देश अनेक ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें विकास की नई ऊंचाइयों को पार कर सकता है। सारा विश्व मानता है कि भारत जैसा देश, जब आने वाला युग एशिया का युग है, तो भारत अपना लोहा बनवा सकता है। लेकिन भाइयों बहनों, 21वीं सदी का पहला दशक 2004 से 2014 इन्होंने बर्बाद कर दिया है। और इसलिए भाइयों बहनों, आज मैं आपसे अनुरोध करने आया हूं, मैं आपसे आग्रह करने आया हूं कि आप तय करो, आपको दिल्ली में कैसी सरकार चाहिए। मैं ये नहीं पूछ रहा हूं किसकी सरकार चाहिए, अरे मैं पूछ रहा हूं कैसी सरकार चाहिए। आप तो जवाब दे रहे हो किसकी सरकार चाहिए, कैसी सरकार चाहिए। क्या दिल्ली में अपाहिज सरकार चाहिए, गूंगी बहरी सरकार चाहिए, लूली लंगड़ी सरकार चाहिए, चल फिर न सके ऐसी सरकार चाहिए, मरी पड़ी सरकार चाहिए? भाइयों बहनों, स्कूल के बच्चे को भी ढीला ढाला टीचर नहीं चलता है।
अरे मोहल्ले में भी हल्का फुल्का थानेदार लोगों को पसंद नहीं आता है। इतना बड़ा देश, देश को मजबूत सरकार चाहिए कि नहीं चाहिए? देश को मजबूत सरकार चाहिए कि नहीं चाहिए? देश को मजबूती से आगे बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है? देश को मजबूत निर्णय करने की व्यवस्था चाहिए कि नहीं चाहिए? भाइयों बहनों, आज अड़ोस पड़ोस के हर कोई इतना हो इतना हो, कितना ही क्यों न हो, हमें आंखें दिखा रहा है। हर कोई आंखें दिखा रहा है, जिसको जो मर्जी पड़े अपना खेल खेलता है। भाइयों बहनों, अगर दिल्ली की सरकार मजबूत होती न, दुनिया का कोई देश हमें आंखें नहीं दिखा सकता है। भाइयों बहनों, हमें अवसर दो, मैं कहता हूं भाइयों, मैं इरादा कहता हूं, हमें अवसर दो। 16 मई के बाद कोई हमें आंख दिखाने की हिम्मत नहीं करेगा। इतना ही नहीं, अगर देश की जनता मजबूत सरकार बनाएगी तो जो लोग आज आंख दिखाते हैं ना, वो आंख मिलाने के लिए तरसते होंगे मेरे भाइयों, तरसते होंगे। और हमें मजबूत सरकार किसी को आंख दिखाने के लिए नहीं बनानी है, हमें मजबूत सरकार इसलिए बनानी है लोग हमें आंख मिलाना शुरू करें। और इसलिए भाइयों बहनों, भारत के स्वाभिमान के लिए, सवा सौ करोड़ के भाग्य को बदलने के लिए, नौजवानों के सपनों को सजाने के लिए, मरते हुए किसान को बचाने के लिए, टूटते हुए गांवों को संभालने के लिए। अभी किसी ने शाहजादे को पूछा कि आप देश के इंफ्रास्ट्रक्चर के विषय में क्या सोचते हो? शाहजादे ने जवाब दिया, उन्होंने कहा मेरे दूरे मेरे दिमाग में पूरा मैप तैयार है। उन्होंने कहा मेरे दिमाग में मैप पूरा तैयार है। भाइयों बहनों, जिनको मैप बनाने में 60 साल लग गए, उनको जमीन पे उतारने में 600 साल लगेंगे।
और इंफ्रास्ट्रक्चर का आपका ये मॉडल है, जरा मुझे बताइए, Karnataka का समुद्री तट विश्व व्यापार की पूरी संभावनाओं से भरा हुआ, आपने Karnataka के पोर्ट सेक्टर के डेवलपमेंट के लिए क्या किया, बताइए। भाइयों बहनों, आज हिंदुस्तान का आधा हिस्सा अंधेरे में जी रहा है। ऐसा कैसा देश जहां बीस हजार मेगावाट बिजली के कारखाने बंद पड़े हैं, ताले लगे हुए हैं, कारखाने तैयार हैं, लोग वहां काम करने वाले तनख्वाह ले रहे हैं, बिजली नहीं मिल रही है। क्यों? क्योंकि कोयला नहीं है। कोयला क्यों नहीं है? कोयला क्यों नहीं है? फाइल खो गई है, फाइल। सुप्रीम कोर्ट में दिल्ली सरकार ने बताया हमारी फाइल खो गई है। अरे मैडम सोनिया जी, आपकी तो फाइल खो गई है, हिंदुस्तान की लाइफ खो गई है, हिंदुस्तान की लाइफ खो गई है। ऐसा कोई देश सुना है आपने कि जहां कोयला भी हो, बिजली का कारखाना भी हो और देश अंधेरे में हो? भाइयों बहनों, ऐसी सरकार कोई सोच नहीं सकता। देश की बर्बादी का कारण है बैड गवर्नेंस, कुशासन। भाइयों बहनों, आप कितना ही महंगा कंप्यूटर लाए हो, मोस्ट लेटेस्ट ब्रांड का लाए हो, खास विदेश जाकर के लाए हो, बढ़िया से बढ़िया लाए हो, सारे सॉफ्टवेयर उसमें डाले हो, सब कुछ बढ़िया हो, आपका दिमाग भी कंप्यूटर से तेज चलता हो, लेकिन अगर उसमें वायरस आ जाए तो क्या होता है? धरा का धरा रह जाता है ना। भाइयों बहनों, एक गुड गवर्नेंस के अंदर जब वायरस आ जाता है ना, तो बैड गवर्नेंस बन जाता है। आज सरकार में एक ऐसा वायरस घुस गया, ऐसा वायरस घुस गया है, जब तक इस सरकार को नहीं निकालोगे गुड गवर्नेंस की कोई संभावना नहीं है। और इसलिए भाइयों बहनों, भारत के भाग्य को बदलने के लिए मैं Karnataka से मतदाताओं से प्रार्थना करता हूं, इस बार सारे के सारे कमल दिल्ली पहुंचा दीजिए।
मैं वादा करता हूं भाइयों, आपको सपनों का पूरा करूंगा। और भाइयों बहनों, आपके दिल में कमल हो, आपकी जुबां पर कमल हो, आपके दिमाग में कमल हो, लेकिन अगर सत्रह तारीख को ये कमल अगर उंगली पे नहीं आएगा तो वो कमल बेकार है। कमल दिमाग में हो, कमल जुबां पे हो, कमल दिल में हो, लेकिन सत्रह तारीख तो कमल उंगली पर आकर के ईवीएम मशीन में बटन दबाना चाहिए। भाइयों बहनों, मैं कल भी देश में मतदान होने वाला है, सत्रह तारीख को Karnataka में मतदान होने वाला है। जहां जहां मतदान है, मैं देशवासियों से प्रार्थना करता हूं, आप जब मतदान के लिए घर से निकले, पल भर के लिए सोचिए, दस साल पहले जेब में जितने पैसों से आपका घर चलता था, आज चल पाता है क्या? दस साल पहले आप घर से निकल करके ऑफिस जितने समय में पहुंचते थे, आज पहुंच पाते हैं क्या? दस साल पहले आपकी बेटी घर से बाहर गई हो तो शाम को आपको चिंता जितनी होती थी उससे आज ज्यादा हो रही है कि नहीं? आपकी बेटी असलामत है, ये चिंता आपको सता रही है कि नहीं? आपने कर्ज करके बेटे को पढ़ाया है, उस बेटे को नौकरी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, इसके लिए आपको चिंता सताती है कि नहीं? अगर ये चिंताएं सताती है तो घर से जब मतदान करने निकलो तब इन सारी बातों को याद करना, उन सारे संकटों को याद करना, उन कठिनाई को याद करना और फिर, फिर कल्पना करना कि इससे आपको कौन बचा सकता है। और आपका आत्मा जहां कहे वोट दे देना। मैं विश्वास से कहता हूं, आपकी आत्मा की आवाज दिल्ली में मजबूत बन, सरकार बना के रहेगी, तीन सौ कमल पूरे देश में पहुंचा के रहेगी। मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं। भारत माता की।